नमस्कार, आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, गरीबों के कल्याण को आधुनिक विकास के साथ जोड़ने के भारतीय मॉडल की दुनिया भर में सराहना हो रही है। जी-20 सतत कार्य समूह ने वाराणसी में सतत वित्त रिपोर्ट को अंतिम रूप दिया। हरियाणा पुलिस ने नूंह सांप्रदायिक हिंसा मामले में कांग्रेस विधायक मम्मन खान को गिरफ्तार किया। केरल में निपाह वायरस संक्रमण पर नियंत्रण के लिए Kozhikode में सभी शैक्षणिक संस्थान कल तक बंद किए गए। मौसम विभाग का आज पूर्वी भारत और सोमवार तक मध्य तथा पश्चिम भारत में सक्रिय मॉनसून की स्थिति का अनुमान। और कोलंबो में एशिया कप क्रिकेट के सुपर फोर मैच में श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर फाइनल में प्रवेश किया। खिताबी मुकाबला भारत के साथ। समाचार प्रभात के साथ मैं निखिल कुमार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आधुनिक विकास के साथ गरीब कल्याण के भारतीय मॉडल की दुनिया भर में सराहना हो रही है। छत्तीसगढ़ के रायगढ़ के पास कोंडातराई में कल आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि अमृतकाल के अगले 25 वर्षों में देश को विकसित बनाना है।
हमें अमृत काल के अगले 25 वर्षों में अपने देश को विकसित बनाना है। ये काम तभी पूरा होगा जब विकास में हर एक देशवासी की बराबर भागीदारी होगी। हमें देश की ऊर्जा जरूरतों को भी पूरा करना है और अपने पर्यावरण की भी चिंता करनी है।
इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने 6,400 करोड़ रुपए से अधिक की रेल परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की। ये रेल परियोजनाएं इस क्षेत्र में यात्रियों की आवाजाही के साथ ही माल ढुलाई को भी सुविधाजनक बनाकर सामाजिक और आर्थिक विकास को गति प्रदान करेंगी। इससे पहले प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश में बीना रिफाइनरी में पचास हजार करोड़ रुपए मूल्य की एथिलीन क्रैकर परियोजना की आधारशिला रखी। परियोजना के शुरू होने से लगभग दो लाख सतहत्तर हजार रोजगार के अवसर सृजित होंगे और राज्य के औद्योगिक परिदृश्य में क्रांतिकारी बदलाव आएगा। भारत की जी-20 अध्यक्षता के अंतर्गत जी-20 सतत वित्त कार्य समूह की चौथी और अंतिम बैठक कल वाराणसी में सफलतापूर्वक संपन्न हो गई। हमारे संवाददाता ने बताया कि बैठक में 2023 जी-20 सतत वित्त रिपोर्ट को अंतिम रूप दिया गया।
चौथी बैठक में जी ट्वेंटी के सदस्यों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा जी ट्वेंटी सतत वित्त रोड मैप पर हुई प्रगति पर चर्चा की गई। इस बैठक में कहा गया कि सतत विकास को प्राप्त करने के लिए सभी सदस्य देशों के सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता है। एसएफडब्ल्यूजी की सभी बैठकों के माध्यम से दोनों सह अध्यक्षों अमेरिका और चीन, सदस्यों और आमंत्रित देशों के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने सक्रिय रूप से भाग लिया। सुशील चंद्र तिवारी, आकाशवाणी समाचार, वाराणसी।
जी-20 वित्तीय समावेशन के लिए वैश्विक भागीदारी की चौथी बैठक मुंबई में हो रही है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि जी-20 के सदस्य देशों, विशेष आमंत्रित राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के 50 से अधिक प्रतिनिधि इस सम्मेलन में भाग ले रहे हैं। तीन दिन की बैठक कल शुरू हुई थी, जिसमें डिजिटल वित्तीय समावेशन और लघु तथा मध्यम उद्यमों से संबंधित उत्पादों पर चर्चा की गई।
जीपीएफआई बैठक के पहले दिन कल एमएसएमई को मजबूती देने के लिए डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे पर एक संगोष्ठी आयोजित की गई थी। विश्व बैंक ने जी ट्वेंटी की भारतीय अध्यक्षता के तहत विकसित डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना के माध्यम से वित्तीय समावेशन से संबंधित जी ट्वेंटी नीतिगत सिफारिशें प्रस्तुत की। आज डिजिटल वित्तीय समावेशन पर एक सत्र होगा। इसके बाद डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे का मानवीय और आर्थिक प्रभाव इस विषय पर एक प्रस्तुति दी जाएगी। प्रार्थना के साथ निवेदिता, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
हरियाणा पुलिस ने कांग्रेस विधायक मम्मन खान को बृहस्पतिवार को गिरफ्तार कर लिया। उन्हें अगस्त माह में नूंह में हुई सांप्रदायिक हिंसा में आरोपी बनाया गया था। ये गिरफ्तारी एक धार्मिक यात्रा के बाद हुई हिंसा के सिलसिले में है। फिरोजपुर झिरका के विधायक ने मंगलवार को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में गिरफ्तारी से सुरक्षा की मांग की थी। इस मामले की सुनवाई 19 अक्टूबर को होगी। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ एक दिन के दौरे पर आज मध्य प्रदेश में भोपाल पहुंच रहे हैं। श्री धनखड़ भोपाल में दीक्षांत समारोह सहित विभिन्न कार्यक्रम में शामिल होंगे। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भोपाल के माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में शामिल होंगे। उपराष्ट्रपति विश्वविद्यालय के नए परिसर का लोकार्पण भी करेंगे। विश्वविद्यालय का बिशनखेड़ी स्थित नया परिसर 50 एकड़ में बना है। इस विश्वविद्यालय के 1600 अध्ययन केंद्र हैं, जिसमें लगभग दो लाख विद्यार्थी अध्ययनरत हैं। विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर के जी सुरेश ने बताया कि चौथे दीक्षांत समारोह में जून 2018 से दिसंबर 2022 के उत्तीर्ण विद्यार्थियों को उपाधियां प्रदान की जाएंगी। इनमें स्नातकोत्तर एवं पीएचडी के 23 विद्यार्थियों सहित लगभग साढ़े चार सौ विद्यार्थी शामिल हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का तीसरा वार्षिक समारोह आज इंदौर में आयोजित होगा। केंद्रीय मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्री परसोत्तम रूपाला इस कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। मत्स्य पशुपालन और डेयरी राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन और संजीव कुमार बालियान तथा मध्य प्रदेश के मछली पालन और जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट भी इस दौरान उपस्थित रहेंगे। केरल में निपाह वायरस संक्रमण को देखते हुए Kozhikode जिला प्रशासन ने जिले की सभी शैक्षणिक संस्थानों में कल तक अवकाश घोषित कर दिया है। संक्रमण से निपटने के उद्देश्य से स्थानीय अधिकारियों की सहायता के लिए पुणे के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी से तीन वैज्ञानिकों और चार तकनीशियनों की एक मोबाइल लैब टीम कल Kozhikode पहुंची।
जिले में निपाह से प्रभावित लोगों की सूची में अधिक जोखिम श्रेणी में पंद्रह लोगों को शामिल किया गया है और उनके नमूनों को कल जांच के लिए भेजा गया। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कल वरिष्ठ अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। उन्होंने बताया कि आवश्यकतानुसार निजी अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड का प्रबंध किया गया है। निपाह निगरानी के अंतर्गत कल दो लोगों का पता लगाया गया। मौसम विभाग ने पूर्वी भारत में आज और कल तथा मध्य भारत में सोमवार तक सक्रिय मॉनसून की स्थिति का अनुमान व्यक्त किया है। विभाग ने कहा है कि पश्चिम भारत में आज से 18 सितंबर तक वर्षा जारी रहेगी। कोंकण, गोवा और महाराष्ट्र के तटीय इलाकों में आज से 18 सितंबर के बीच मध्यम से व्यापक वर्षा होने और बिजली गिरने तथा कुछ स्थानों पर बहुत अधिक वर्षा होने की संभावना है। आकाशवाणी से बातचीत में वरिष्ठ वैज्ञानिक आर के जेनामणि ने बताया कि उत्तराखंड में 16 सितंबर तक मध्यम और कुछ स्थानों पर तेज वर्षा होगी।
मेनली जो हमारा orange colour heavy rainfall warning है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उसके साथ साथ हरियाणा, दिल्ली में भी रेन हो सकता है और दिल्ली में जो है येलो कलर का वार्निंग है। और जो पहाड़ी इलाका है उत्तराखंड में भी heavy to very heavy rainfall आज रिपोर्ट हुआ है और ये रेनफॉल रहेगा।
एशिया कप क्रिकेट में श्रीलंका ने कल रात कोलंबो में सुपर फोर के एक मुकाबले में पाकिस्तान को डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर दो विकेट से हराकर फाइनल में प्रवेश कर लिया है। रविवार को फाइनल में श्रीलंका का सामना भारत से होगा। वर्षा से बाधित मैच में श्रीलंका ने दो सौ बावन रन के लिए जीत का लक्ष्य निर्धारित बयालीस ओवर में हासिल कर लिया। युवा और खेल मंत्रालय ने चीन के हांगझाऊ में होने वाले एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल की संशोधित सूची जारी कर ली है। नई सूची में 22 नए एथलीटों को शामिल किया गया है। ये समाचार हमारी website news on A I R dot G O V dot I N slash Hindi पर भी उपलब्ध हैं।
पानी या ईंधन के निरंतर प्रवाह के बिना जिंदगी नहीं चल सकती। वैसे ही समयबद्ध तरीके से दिया हुआ आपका एडवांस टैक्स देश के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान देता है। ये आपके द्वारा दिया हुआ एडवांस टैक्स ही है जो देश की प्रगति को एक नई गति दे रहा है और देश के इंफ्रास्ट्रक्चर को विस्तृत और मजबूत बना रहा है। अपने एडवांस टैक्स की दूसरी किश्त 15 सितंबर तक जमा करवा के आप भी देश के विकास में अपना योगदान दें। अधिक जानकारी और टैक्स पेमेंट के लिए www.incometax.gov.in पर लॉग ऑन करें। प्रत्येक आयकरदाता एक राष्ट्र निर्माता।
हमारे सुथार हो, हमारे सोनार हो, ऐसे लोगों को एक नई ताकत देने के लिए विश्वकर्मा जयंती पर विश्वकर्मा योजना लॉन्च करेंगे।
क्यों दुखी बैठे हो भैया?
क्या बताएं भाई, नाव बनाने के लिए रुपए ही नहीं है।
अरे भैया, भारत सरकार ने तुम्हारी सुन ली। हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी विश्वकर्मा जयंती पर पीएम विश्वकर्मा योजना लेकर आ रहे हैं। इस योजना के अंतर्गत हम जैसे नाव बनाने वाले, मछली पकड़ने का जाल बनाने वाले, मूर्तिकार जैसे लाखों कारीगरों को ट्रेनिंग, टूल किट के साथ साथ बिना गारंटी के सस्ता लोन भी उपलब्ध कराया जाएगा।
हुनरमंद हाथों से होगा देश का नवनिर्माण। पीएम विश्वकर्मा। अधिक जानकारी के लिए नजदीकी जन सेवा केंद्र से संपर्क करें या PM Vishwakarma dot G O V dot in पर जाएं। भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
और अब समाचार पत्रों की सुर्खियों के साथ है सिद्धार्थ सिंह।
धन्यवाद निखिल। सुप्रीम कोर्ट जल्द राष्ट्रीय न्यायिक डेटा ग्रिड से जुड़ेगा प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने किया ऐलान। दैनिक ट्रिब्यून सहित कई अखबारों की ये पहली खबर है। दैनिक भास्कर का शीर्षक है, न्याय व्यवस्था में पारदर्शिता और जवाबदेही बढ़ेगी। जान सकेंगे सुप्रीम कोर्ट में कौन सा केस लंबित है और किसकी सुनवाई हो रही है। जनसत्ता की सुर्खी है, पहली अक्टूबर से लागू होगा जन्म एवं मृत्यु पंजीकरण कानून, बहुत से काम एक ही दस्तावेज से हो जाएँगे। अमर उजाला के अनुसार प्रवेश और आधार के लिए जन्म प्रमाण पत्र काफी, पासपोर्ट और विवाह पंजीकरण के लिए भी यही पर्याप्त। इसी खबर पर राजस्थान पत्रिका लिखता है, शैक्षणिक संस्थानों में दाखिले सहित कई काम होंगे जन्म प्रमाण पत्र से। दैनिक जागरण ने ब्रिटेन के अर्थशास्त्री जिम ओ नील के हवाले से लिखा है, जी ट्वेंटी घोषणा पत्र वैश्विक मुद्दों के समाधान के लिए ठोस प्रयासों की दिशा में पहला कदम हो सकता है। वीर अर्जुन ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का ये आह्वान प्रकाशित किया है, रेल अधिकारी यात्रियों को अतिथि माने और सर्वोत्तम सेवाएँ उपलब्ध कराएँ। भारतीय वायुसेना का एयर शो आज से जयपुर में शुरू होगा। सूर्य किरण एरोबेटिक टीम दिन में साढ़े तीन बजे जल महल के ऊपर प्रदर्शन करेगी। देशबंधु के बॉक्स में है। हमारी जीपीएस तकनीक नाविक आईफोन 15 में दिखाएगी राह, अमर उजाला ने मुख्य पृष्ठ पर प्रकाशित किया है। पत्र ये भी लिखता है, एप्पल ने इसरो में विकसित स्वदेशी जीपीएस ट्रैकर को किया शामिल। हरिभूमि के कारोबार पन्ने की सुर्खी है, मुद्रास्फीति अप्रैल से लगातार नीचे बनी हुई है, लोगों को बड़ी राहत, बुनियादी धातुओं और रसायन की कीमतें घटी, पत्र ने अनुमान लगाया है खुदरा मुद्रास्फीति दायरे में रहेगी। राष्ट्रीय सहारा की यह खबर ध्यान आकृष्ट करती है कि देर तक सीट पर बैठकर काम करना नुकसानदेह, लंबे समय तक खड़े रहना भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, गरीबों के कल्याण को आधुनिक विकास के साथ जोड़ने के भारतीय मॉडल की दुनिया भर में सराहना हो रही है। जी ट्वेंटी सतत कार्य समूह ने वाराणसी में सतत वित्त रिपोर्ट को अंतिम रूप दिया। हरियाणा पुलिस ने नूंह सांप्रदायिक हिंसा के मामले में कांग्रेस विधायक मम्मन खान को गिरफ्तार किया। केरल में निपाह वायरस संक्रमण पर नियंत्रण के लिए Kozhikode में सभी शैक्षणिक संस्थान कल तक बंद किए गए। मौसम विभाग का आज पूर्वी भारत और सोमवार तक मध्य तथा पश्चिम भारत में सक्रिय मॉनसून का अनुमान और कोलंबो में एशिया कप क्रिकेट के सुपर फोर मैच में श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर फाइनल में प्रवेश किया। इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।